हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और अपना खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। मौसम बदल रहा है और इस टाइम जो सर्द हवाएं चलती है स्किन को ड्राई भी करता है और फेस पे से निखार भी छीन लेता है, स्किन बिल्कुल भी ग्लो नहीं करता है। तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग के लिए एक ऐसी होम रेमेडी लेकर आ गई हूँ जो कि आपकी स्किन को ड्राई भी नहीं होने देगा और काला भी नहीं पड़ने देगा। आपकी बहन आपके लिए एक कमाल का होम रेमेडी आज लेकर आ गई है फ्रेंड। तो आज का वीडियो आप सभी के लिए, चाहे आप एक मेल हो या फीमेल, सभी के लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो इसे किस तरीके से बनाना है, कैसे लगाना है, जैसे ही मौसम में बदलाव होता है उसका सीधा असर हमारे फेस पे दिखता है। स्किन ड्राई होने लगता है, कभी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है या तो कभी-कभी फेस पे बिल्कुल भी निखार नहीं रहता है, चाहे हम कुछ भी अपने फेस पे लगा लें। तो मौसम में बदलाव होने की वजह से इसका सीधा असर हमारे फेस पे दिखता है। तो परेशान बिल्कुल भी मत होइए, आज के इस वीडियो को देखिए और जो तरीका बताया जा रहा है इसे फॉलो करिए। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से तैयार करना है। इसे बनाते समय कुछ बातों का ध्यान दीजिएगा, नहीं तो उतना अच्छा ये वर्क नहीं करेगा। तो सबसे पहले हमें एक कटोरी ले लेना है और इसमें हम एक मैजिकल चीज़ डालने वाले हैं, वो है बेसन। मुझे नहीं लगता है कि बेसन से अच्छा कुछ और हो सकता है हमारे स्किन के लिए। पुराने ज़माने में कोई भी पार्लर नहीं होता था, कोई फेशियल नहीं होता था, कोई फेस वाश नहीं होता था। सिर्फ एक बेसन ही ऐसी वो इंग्रेडिएंट थी जो कि लोग अपने फेस पे उसे यूज करते थे और उनको कोई क्रीम फेशियल की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन आजकल हम इतना आलसी हो गए हैं कि नेचुरल चीज़ों का यूज करना हम बंद ही कर दिए हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कटोरी में एक चम्मच बेसन ऐड कर देना है। दूसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं आधा चम्मच coffee पाउडर। बेसन आपके स्किन को डीपली क्लीन करेगा, स्किन को टाइट करेगा। अगर फेस पे हल्के फुल्के ब्राउन स्पॉट हैं तो वो भी लाइट होने लगेंगे। और coffee का क्या रोल है? coffee आपकी स्किन को ब्राइट करेगा, फेयर करेगा, खूबसूरत बनाएगा। coffee में भरपूर मात्रा में कैफीन होता है, तो ये आपके फेस पे ग्लो लेकर आएगा। तीसरी चीज़ हम यहाँ पे ले रहे हैं हल्दी। थोड़ा सा हल्दी आपको लेना है। जब भी पहले के ज़माने में उपटन बनता था, अभी भी बनता है, दूल्हा दुल्हन के लिए उपटन जो तैयार किया जाता है उसमें हल्दी का भरपूर मात्रा में यूज होता है, जो कि फेस पे ग्लो लाने का काम करता है। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण पाया जाता है। अगर फेस पे किसी प्रकार का इन्फेक्शन है तो उसे भी वो खत्म करता है और काले दाग धब्बे को हटाने में मदद करता है। तो आई होप आप लोग को तीनों के बारे में जानकारी मिल गया होगा कि ये तीनों किस तरीके से फेस पे काम करता है। अब चौथी चीज़ हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं फ्रेंड, ये है पोटैटो का रस, यानी कि आलू का रस हमें यहाँ पे लेना है एक से डेढ़ चम्मच, ठीक है जी।
आलू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है, इसमें आपको अगर आपकी स्किन को सूट करता है तो नींबू का रस डालिएगा, अदरवाइज आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। उतना ही आपको इसमें आलू का रस डालना है जितना में कि एक अच्छा सा पतला सा पेस्ट बने। अब इस पैक को हमें थोड़ा सा पतला ही रखना है, उसका भी रीजन है, आगे आप लोग को बताऊंगी कि इसे क्यों हमें पतला तैयार करना है। इसमें हम ऐड कर रहे हैं सिर्फ एक चम्मच कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क। कच्चे दूध में पाया जाता है लैक्टिक एसिड, जो कि कलर को फेयर करता है, स्किन को डीपली क्लीन करता है। हमारे फेस पे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं और जो ये धूल मिट्टी होता है वो पोर्स में जाके बैठ जाता है। फेस वॉश हम करते हैं लेकिन उससे वो क्लीन नहीं होता है, लेकिन जब आप रॉ मिल्क का यूज करेंगे, अपने फेस को रॉ मिल्क से क्लीन करेंगे या तो कोई भी पैक में उसे डाल करके यूज करेंगे तो पोर्स में जो धूल मिट्टी बैठा रहेगा, या तो आप बहुत ज़्यादा मेकअप करते हैं तो मेकअप भी जाके पोर्स में बैठ जाता है, जिसके वजह से फेस पे पिंपल्स निकलता है। तो रॉ मिल्क का यही काम है, कलर को भी फेयर करेगा और आपके फेस पे जो पोर्स है उसमें धूल मिट्टी जाके बैठा है या तो मेकअप उसे खींच के निकालेगा, उसे क्लीन करेगा। ठीक है जी। तो थोड़ा सा बिल्कुल आपको कच्चा दूध इसमें डालना है और इन सभी को हमें स्पून से मिक्स कर लेना है। इसे मिक्स करके आपको पाँच मिनट के लिए रखना है ताकि जो भी आप इसमें डाले हैं, बेसन है प्लस coffee है, अच्छे से फूल जाए और एक गाढ़ा हो जाए। ठीक है, तो अच्छे से इसे मिक्स करके पाँच मिनट के लिए रखिएगा। आप लोग देख सकते हैं कि ये पैक थोड़ा सा पतला मैं बनाई हूँ। तो चलिए जी देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से हमें लगाना है। तो सबसे पहले स्टेप में आपका फेस को क्लीन करना होगा, जो कि मैं हर एक वीडियो में आप लोग से बोलती हूँ कि आपका फेस क्लीन होना चाहिए। चाहे आप अपने फेस पे कुछ भी लगाते हैं तो फेस को अच्छे से साफ कर लीजिएगा। फेस वाश से क्लीन कर सकते हैं या तो रॉ मिल्क से, जैसे आप लोग को आसान लगे। तो अभी मैं जस्ट फेस वॉश करके ही आई हूँ और इसे आपको पूरे फेस पे लगा लेना है। ठीक है, इसे लगा करके आपको मसाज करना है पाँच से छः मिनट के लिए। ठीक है, ये आपके फेस पे क्लींजर का भी काम करेगा, स्क्रब का भी काम करेगा और आपके फेस पे फेस पैक की तरह भी काम करने वाला है। बस लगाने का तरीका थोड़ा सा अलग रहेगा। ठीक है, तो इसे लगा लीजिएगा। लगाकर बिल्कुल हल्के हाथ से मसाज करना है। पाँच से छः मिनट के लिए मसाज करेंगे तो आपके फेस पे ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, फेस पे ग्लो भी आएगा और स्किन टाइट भी होगा। और जैसे जैसे एज बढ़ता है उसका सीधा असर हमारे फेस पे ही दिखता है, स्किन लूज होने लगता है और फेस पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं होता है। ये सभी के साथ प्रॉब्लम होता है, पर इसको आप डील कर सकते हैं घर पे। घर के चीज़ों को यूज करके आप इसे ठीक कर सकते हैं। जैसे ही मौसम चेंज होता है हमारे फेस पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता है। तो कुछ मैं आप लोग को टिप्स देना चाहती हूँ, ठीक है।
इस टिप्स को आप फॉलो करेंगे तो चाहे जो भी मौसम हो, आपके फेस पे बिल्कुल भी इसका असर नहीं दिखेगा। तो सबसे पहले स्टेप में आपको फेस को क्लीन करना चाहिए दोनों टाइम, सुबह और शाम। और दूसरे स्टेप में आप अपने फेस पे भरपूर मात्रा में मॉइस्चराइजर का यूज करें, जिसकी वजह से स्किन ड्राई नहीं होगा। अब मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप मार्केट से जाइए और मॉइस्चराइज़र खरीद के लाइए, नहीं, मेरे चैनल पर आपको बहुत सारा क्रीम मिल जाएगा, आप उसे देखकर यूज कर सकती हैं। कुछ भी नहीं बनाना चाहती हैं, आपके पास नहीं टाइम है, तो आप सिर्फ कोकोनट ऑयल का यूज कर सकती हैं या तो एलोवेरा जेल का, ये भी मॉइस्चराइज़र का ही काम करता है। और तीसरे स्टेप में जब भी आप रात को सोती हैं, कुछ ना कुछ फेस पे लगाकर ज़रूर सोया करिए। स्किन को ऐसे नहीं छोड़ना चाहिए, स्किन ड्राई होगा, फेस पे लकीरें दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप आप लोग को ये मेरा छोटा सा टिप्स तीन स्टेप में है पसंद आया होगा और मुझे विश्वास है कि आप लोग इसे फॉलो ज़रूर करेंगे। तो पाँच से छः मिनट मसाज करने के बाद इस पेस्ट को हमें जो पैक हम बनाए थे, जो मसाज कर रहे थे, इसे अच्छे से हमें सेट कर लेना है, लगा करके छोड़ देना है कम से कम 25 से 30 मिनट के लिए। नहीं टाइम है तो 10 मिनट के लिए भी छोड़ सकती हैं, लेकिन टाइम है तो थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, क्योंकि इतना मेहनत से हम इसे तैयार किए हैं तो इसका रिजल्ट तो हमें मिलना चाहिए। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मौसम अब ठंडा हो रहा है, सर्द हवाएं चलना स्टार्ट हो गया है मेरे तरफ। आपके तरफ मौसम कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसे मैं लगा करके 20 मिनट के लिए छोड़ी थी, लेकिन ये बिल्कुल भी सूखा नहीं है, ड्राई नहीं हुआ है, पूरी तरह से गीला ही है, लेकिन हमें इसे ड्राई भी नहीं करना है। तो अभी मैं क्लीन करके आप लोग को दिखा रही हूँ, रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं, मुझे कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं है। आप जब इसे अपने फेस पे लगाएंगे तो आप खुद हैरान हो जाएंगे। इसे आपको एक दिन के गैप दे के करना है, मतलब कि एक दिन का गैप दे के इसे रोज़ लगाइए। आप सिर्फ पंद्रह दिन लगा कर देखिए, आपके फेस के जो काले दाग धब्बे हैं वो भी लाइट होगा और आपकी स्किन टाइट भी होगा, क्योंकि इसमें बेसन है प्लस आलू का रस है। आलू में स्टार्च पाया जाता है जो कि स्किन को टाइट करता है, ब्राइट करता है, काले दाग धब्बे को ख़त्म करने में मदद करता है। आई होप आप लोग को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू हैं और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस topic पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।